समस्त भारत के हिमालय क्षेत्रों में लगभग 2000 मीटर की ऊंचाई तक इसके स्वयंजात पौधे होते हैं। पुष्प भेद से sharpunkha के दो भेद होते हैं, रक्त पुष्पी और श्वेत पुष्पी। प्रायः sharpunkha के नाम से लाल या बैंगनी रंग के फूलों वाली वनस्पति का ग्रहण एवं प्रयोग किया जाता है। चरक संहिता में sharpunkha का उल्लेख नहीं है। सुश्रुत संहिता के अलर्क विष की चिकित्सा में धतूरा के साथ sharpunkha मूल के प्रयोग का वर्णन प्राप्त होता है। इसके पत्तों को तोड़ने से यह बाण के अग्रभाग के समान टूटते हैं, इसलिए इसे sharpunkha कहते हैं। sharpunkha tephrosia purpurea यह 30 से 60 सेमी तक ऊंचा शाखा प्रसायुक्त लगभग सीधा बहुवर्षायु शाकीय पौधा होता है। इसके पुष्प गुलाबी, रक्त तथा बैंगनी वर्ण के 4 से 9 मिमी लंबे होते हैं। दूसरा नंबर पे श्वेत पुष्पी sharpunkha tephrosia कैंडिडा। यह 1 से 2.5 मीटर ऊंचा बहुवर्षायु शाकीय पौधा होता है। इसका कांड कंटक युक्त धूसर श्वेत वर्ण का तथा सघन रोमस होता है। पुष्प श्वेत वर्ण के होते हैं। वानस्पतिक नाम tephrosia purpurea है। कुल फेबेसी। अंग्रेजी नाम पर्पल टेफ्रोसिया है। संस्कृत में sharpunkha, प्लीहाशत्रु, कंठ पुंखिका, श्वेत पुंखा, कंठालो, कालिका, वाणपुंखा, नीली वृक्षाकृति। हिंदी में sharpunkha, सरफोका, गुजराती में सरपंखो, उनपंखो, अंग्रेजी में वाइल्ड इंडिगो। आयुर्वेदिक गुण, कर्म एवं प्रभाव की बात करें तो sharpunkha कफ वात शामक तथा प्लीहोदरनाशक है। इसका बाह्य लेप शोथहर, कुष्ठघ्न, विषघ्न, जंतुघ्न, वर्णरोपक, रक्त रोधक और दंतीय है। आंतरिक प्रयोग में यह दीपक, अनुलोमक, पित्तसारक, कृमिघ्न, प्लीघ्न, रक्तशोधक, कफ निसारक, मूत्रल, गर्भाशय उत्तेजक, कुष्ठघ्न, ज्वरघ्न एवं विषघ्न है। श्वेत sharpunkha अधिक गुणकारी और रसायन है। औषधि प्रयोग, मात्रा एवं विधि।
प्लीहा वृद्धि पर 10 ग्राम sharpunkha का मूल कल्क को 250 मिली छाछ के साथ दिन में 2 बार पिलाने से बढ़ी हुई प्लीहा कम हो जाती है। यकृत एवं प्लीहा वृद्धि में इसके मूल को दातुन की तरह चबाकर इसका रस अंदर उदर में उतारने से बहुत लाभ होता है। sharpunkha के पादप को जड़ सहित उखाड़कर छाया में सुखाकर चूर्ण बनाकर 3 से 5 ग्राम की मात्रा में सुबह और शाम से सेवन करने से प्लीहा रोग ठीक हो जाता है। 10 से 20 ग्राम sharpunkha मूल कल्क में 2 ग्राम हरड़ के चूर्ण मिलाकर 1 गिलास मट्ठे के साथ प्रातः साय सेवन करने से यकृत तथा प्लीहा विकारों को शांत और शमन करता है। दंत रोग में 20 से 40 मिली sharpunkha मूल काथ में हरड़ की लुगदी 10 ग्राम डालकर 100 मिली तेल में पकाए। जब तेल का जलीयांश जल जाए तब उसे उतारकर ठंडा होने पर रुई के फोहे में लगाकर दांतों में लगाने से दंतशूल का शमन होता है। दंत रोगों में इसके मूल को कूटकर दुखते दांतों के नीचे रखने से बहुत ही लाभ होता है। गंडमाला sharpunkha का मूल को पानी में घिसकर गुनगुना करके लगाने से गंडमाला में लाभ होता है। संग्रहणी में sharpunkha के 20 मिली क्वाथ में 2 ग्राम सौंठ डालकर प्रातः साय पीने से संग्रहणी में लाभ होता है। अफरा में 10 से 20 मिली sharpunkha का काथ में 250 से 500 मिलीग्राम भुनी हींग मिलाकर प्रातः साय पिलाने से अफरा में लाभ होता है। उदरशूल में 10 ग्राम sharpunkha का मूल छाल को 2-3 नंग काली मिर्च के साथ पीसकर गोली बनाकर दिन में 3 बार देने से दुसाध्य उदरशूल का शमन होता है। अब देखते हैं अतिसार में। sharpunkha के 10 से 30 मिली क्वाथ में 1 से 2 नंग लौंग डालकर दिन में 3-4 बार पीने से अतिसार का शमन होता है। उदर कृमि में sharpunkha के 10 से 30 मिली क्वाथ में 2 ग्राम वावडिंग का चूर्ण मिलाकर रात में सोते समय पिलाने से बच्चों के पेट के कीड़े नष्ट हो जाते हैं।
1 से 2 ग्राम बीज का चूर्ण का उष्ण जल के साथ सेवन कराने से बच्चों के पेट में होने वाले कीड़ों का शमन होता है। मूत्रकुच्छ पर sharpunkha के 20 से 25 पत्तों को पानी के साथ पीसकर उनमें 3-4 नंग काली मिर्च डालकर पिलाने से मूत्रकुच्छ में बहुत ही लाभ होता है। अब देखते हैं चर्म रोगों पर। sharpunkha के बीज तेल को कंडू आदि दुस्सह्य चर्म रोगों पर लगाने से लाभ होता है। कुष्ठ पर 10 से 20 मिली sharpunkha के पत्र स्वरस को दिन में 2-3 बार पीने से कुष्ठ रोग में लाभ होता है। व्रण रोपण में sharpunkha की 15 से 20 ग्राम मूल को जल में पीसकर उसमें 2 चम्मच मधु मिलाकर घाव पर लेप करने से कठिनता से भरने वाले घाव भी जल्दी से भर जाता है। विष पर 2 से 4 ग्राम sharpunkha का बीज चूर्ण को सेवन तक्र के साथ करने से मूषक विष दंशजन्य विषाक्त प्रभाव का शमन होता है। sharpunkha के उपयोग में आने वाले पार्ट्स: पंचांग, मूल, पत्र, फली एवं बीज। मात्रा चूर्ण की 3 से 6 ग्राम, स्वरस 10 से 20 मिली और क्षारीय सत्व 1 से 3 ग्राम। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो अपने मित्र व परिवारजनों को शेयर करें। आपकी एक लाइक हमें नई ऊर्जा प्रदान करती है। इसी के साथ जय धन्वंतरी, वंदे मातरम।